सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे Electrical Tutorial चैनल पे। यहाँ पर हम लोगों ने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के नेटवर्क टोपोलॉजी या graph थ्योरी से एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को लिया है जो कि इस प्रकार से है। A graph is shown in figure, find the cut-set matrices and obtain KCL equations. हम लोगों को इस न्यूमेरिकल प्रॉब्लम पे दिए हुए graph का यूज करके सबसे पहले cut-set matrices के वैल्यू को कैलकुलेट करना होगा और हम लोगों को cut-set matrices के वैल्यू का यूज करके दिए हुए graph के लिए KCL Equations को भी डिटरमाइन करना होगा। और हम लोगों को नेटवर्क टोपोलॉजी या graph थ्योरी के न्यूमेरिकल प्रॉब्लम पे ध्यान रखना होगा कि जब कभी भी किसी न्यूमेरिकल प्रॉब्लम पे KCL Equations को डिटरमाइन करने के लिए कहा गया हो तो हम लोगों को उस न्यूमेरिकल प्रॉब्लम पे दिए हुए graph का यूज करके पहले cut-set matrices के वैल्यू को डिटरमाइन करना होगा। अब हम लोग इस graph पर देख पाएंगे कि हम लोगों को नंबर ऑफ नोड्स कितने दिए गए हैं, 5, और हम लोगों को इस graph पर ब्रांचेस की संख्या कितनी दी गई है, 7। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि किसी graph पर डॉटेड लाइन से कौन से ब्रांचेस को शो किया जाता है, लिंक्स को, तो हम लोगों को इस graph पर कितने लिंक्स दिए गए हैं, 3, जो कि ब्रांच 1, ब्रांच 2 और ब्रांच 7 है। और जैसा कि हम लोग किसी graph पर जानते हैं कि बोल्ड लाइन से कौन से ब्रांचेस को शो किया जाता है, ट्विग्स को, तो हम लोगों को इस graph पर कितने ट्विग्स दिए गए हैं, 4, जो कि ब्रांच 3, ब्रांच 4, ब्रांच 5 और ब्रांच 6 है। अब हम लोग इस न्यूमेरिकल प्रॉब्लम पे दिए हुए graph का यूज करके cut-set matrices के वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे और cut-set matrices के वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए इस दिए हुए graph पर हम लोगों को cut-set को बनाना होगा और cut-set को किसके अकॉर्डिंग बनाया जाता है, ट्विग्स के। तो हम लोगों को इस graph पर कितने ट्विग्स दिए गए हैं, 4। तो अब हम लोगों को इस graph पर 4 cut-set को ड्रॉ करना होगा हर एक ट्विग के लिए। और हम लोगों को cut-set को ड्रॉ करते समय ध्यान रखना होगा कि जब हम लोग cut-set को ड्रॉ करें तो एक cut-set पर एक ही ट्विग होना चाहिए, लिंक कितने भी हो सकते हैं। अब हम लोग यहाँ पर सबसे पहले ट्विग 3 के लिए cut-set सी वन को ड्रॉ करेंगे और हम लोगों को cut-set सी वन पे ओरिएंटेशन के डायरेक्शन को किस प्रकार से लेना होगा, ट्विग थ्री के डायरेक्शन के जैसे। तो यहाँ पर हम लोग ओरिएंटेशन के डायरेक्शन को कैसा ले पाएंगे, नोड वन से बाहर की ओर। और यहाँ पर देख पाएंगे कि cut-set सी वन पर ट्विग थ्री है और लिंक वन है। अब हम लोग यहाँ पर आगे ट्विग फोर के लिए cut-set सी टू को ड्रॉ करेंगे और हम लोगों को इस पे ओरिएंटेशन के डायरेक्शन को किस प्रकार से लेना होगा, ट्विग फोर के डायरेक्शन के जैसे। तो यहाँ पर हम लोग ओरिएंटेशन के डायरेक्शन को किस प्रकार से ले पाएंगे, इस प्रकार से। और यहाँ पर देख पाएंगे कि cut-set सी टू पर ट्विग फोर है, लिंक वन है और लिंक सेवन है। अब हम लोग यहाँ पर आगे ट्विग फाइव के लिए cut-set सी थ्री को ड्रॉ करेंगे और हम लोगों को इसमें ओरिएंटेशन के डायरेक्शन को कैसे लेना होगा, ट्विग फाइव के डायरेक्शन के जैसे। तो यहाँ पर हम लोग ओरिएंटेशन के डायरेक्शन को किस प्रकार से ले पाएंगे, इस प्रकार से। और हम लोग cut-set सी थ्री पर देखेंगे कि ट्विग फाइव है, लिंक टू है और लिंक सेवन है। अब हम लोग इस graph पर लास्ट cut-set सी फोर को ट्विग सिक्स के लिए ड्रॉ करेंगे और हम लोगों को इसमें ओरिएंटेशन के डायरेक्शन को कैसे लेना होगा, ट्विग सिक्स के डायरेक्शन के जैसे। तो यहाँ पर हम लोग ओरिएंटेशन के डायरेक्शन को ले पाएंगे नोड थ्री से बाहर की ओर। और हम लोग cut-set सी फोर पर देखेंगे ट्विग सिक्स है और लिंक टू है। अब हम लोग इस graph का यूज करके cut-set मैट्रिसेस के वैल्यू को लिखेंगे। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि cut-set मैट्रिसेस को किससे डिनोट किया जाता है, मैट्रिक्स क्यू से। और हम लोगों को cut-set मैट्रिसेस पर ध्यान रखना होगा कि cut-set मैट्रिसेस के कॉलम पर किसको लिया जाता है, cut-set को। तो यहाँ पर हम लोग लिख पाएंगे C one, C two, C three और सी फोर। और cut-set मैट्रिसेस के रो पर किसको लिया जाता है, ब्रांचेस को। तो हम लोगों को इस Given Graph पर कितने ब्रांचेस दिए गए हैं, सेवन। तो अब हम लोग cut-set मैट्रिसेस के रो पर लिख पाएंगे वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स और सेवन। अब हम लोग इस मैट्रिक्स पर cut-set C1 के लिए पहले रो के वैल्यू को डिटरमाइन करेंगे। तो cut-set C1 कौन-कौन से ब्रांचेस को कट कर रहा है? थ्री और वन। तो हम लोगों को ब्रांच वन के नीचे लिखना होगा वन और ब्रांच थ्री के नीचे लिखना होगा वन और बाकी सभी ब्रांचेस के नीचे क्या लिखेंगे? जीरो। अब हम लोग यहाँ पर आगे देखेंगे कि cut-set C1 के ओरिएंटेशन के डायरेक्शन के अपोजिट ब्रांच वन या लिंक वन पर डायरेक्शन है। तो हम लोगों को ब्रांच वन के लिए क्या लेना होगा? Minus sign. अब हम लोग इस मैट्रिक्स पर cut-set C2 के लिए अगले रो के वैल्यू को डिटरमाइन करेंगे। तो इस graph पर देख पाएंगे कि cut-set C2 कौन-कौन से ब्रांचेस को कट कर रहा है, वन फोर सेवन। तो हम लोगों को वन के नीचे लिखना होगा वन, फोर के नीचे लिखना होगा वन और सेवन के नीचे लिखना होगा वन। बाकी सभी ब्रांचेस के नीचे क्या लिखेंगे? जीरो। अब हम लोग इस graph पर देखेंगे कि cut-set C2 के ओरिएंटेशन के अपोजिट डायरेक्शन ब्रांच वन या लिंक वन, ब्रांच सेवन या लिंक सेवन पर डायरेक्शन है। तो हम लोगों को ब्रांच वन पे क्या लेना होगा? माइनस साइन और ब्रांच सेवन पर भी क्या लेना होगा? Minus sign. अब हम लोग आगे cut-set C3 के लिए इस मैट्रिक्स पर अगले रो के वैल्यू को डिटरमाइन करेंगे। तो इस graph पर देख पाएंगे कि cut-set C3 कौन-कौन से ब्रांचेस को कट कर रहा है, टू, फाइव और सेवन। तो हम लोगों को टू के नीचे लिखना होगा वन, फाइव के नीचे लिखना होगा वन और सेवन के नीचे लिखना होगा वन। बाकी सभी ब्रांचेस के नीचे क्या लिखेंगे? जीरो। अब हम लोग यहाँ पर आगे देखेंगे कि cut-set C3 के ओरिएंटेशन के डायरेक्शन के जैसे ब्रांच टू या लिंक टू, ब्रांच सेवन या लिंक सेवन पर डायरेक्शन है। तो हम लोगों को cut-set C3 वाले रो पर किसी भी प्रकार का कोई साइन चेंज नहीं करना होगा। अब हम लोग इस मैट्रिक्स पर cut-set C4 के लिए लास्ट रो के वैल्यू को डिटरमाइन करेंगे। तो इस graph पर देख पाएंगे कि cut-set C4 branch two और ब्रांच सिक्स को कट कर रहा है। तो हम लोगों को टू के नीचे लिखना होगा वन, और सिक्स के नीचे लिखना होगा वन, बाकी सभी ब्रांचेस के नीचे क्या लिखेंगे, जीरो। अब हम लोग यहाँ पर आगे देखेंगे कि cut-set सी फोर के ओरिएंटेशन के डायरेक्शन के जैसे ब्रांच टू या लिंक सिक्स पर वैसा ही डायरेक्शन है, तो हम लोगों को cut-set सी फोर वाले रो पर किसी भी प्रकार का कोई साइन चेंज नहीं करना होगा। अब हम लोग यहाँ पर आगे इस cut-set मैट्रिसेस के वैल्यू का यूज करके दिए हुए graph के लिए KCL Equations को लिखेंगे। तो उसके लिए हम लोगों को यहाँ पर एज्यूम करना होगा कि ब्रांच वन का करंट क्या है, जे वन, ब्रांच टू का करंट क्या है, जे टू। इसी प्रकार से हम लोगों को ब्रांच वन से ब्रांच सेवन तक के करंट को एज्यूम करना होगा जे वन से लेकर जे सेवन तक। और जब कभी भी हम लोग cut-set मैट्रिसेस के वैल्यू का यूज करके KCL Equations को लिखेंगे तो हम लोगों को ध्यान रखना होगा कि cut-set मैट्रिसेस पर जितने भी cut-set दिए होंगे उतने ही हम लोगों को KCL Equations भी मिलेंगे। तो हम लोग इस मैट्रिक्स पर देख पाएंगे कि हम लोगों को फोर cut-set दिया गया है। तो अब हम लोग इस cut-set matrix की हेल्प से फोर KCL Equations को लिखेंगे। अब हम लोग इस cut-set matrix के पहले रो का यूज करके पहले KCL इक्वेशन को लिखेंगे। तो पहले रो पर देख पाएंगे ब्रांच वन के नीचे है माइनस वन और ब्रांच थ्री के नीचे है वन। तो पहले KCL इक्वेशन को लिखेंगे minus J one plus J three is equal to zero. अब हम लोग इस मैट्रिक्स के दूसरे रो का यूज करके सेकंड KCL इक्वेशन को लिखेंगे। तो दूसरे रो पर देख पाएंगे ब्रांच वन के नीचे है माइनस वन, ब्रांच फोर के नीचे है वन और ब्रांच सेवन के नीचे है माइनस वन। तो दूसरा KCL इक्वेशन होगा minus J one plus J four minus J seven is equal to zero. अब हम लोग इस मैट्रिक्स के थर्ड रो का यूज करके थर्ड KCL इक्वेशन को लिखेंगे। तो थर्ड रो पर देख पाएंगे ब्रांच टू के नीचे है वन, ब्रांच फाइव के नीचे है वन और ब्रांच सेवन के नीचे है वन। तो थर्ड KCL इक्वेशन होगा J two plus J five plus J seven is equal to zero. अब हम लोग यहाँ पर इस मैट्रिक्स के लास्ट रो का यूज करके लास्ट KCL Equation को लिखेंगे। तो लास्ट रो पर देख पाएंगे ब्रांच टू के नीचे है वन और ब्रांच सिक्स के नीचे है वन। तो लास्ट KCL Equation होगा J two plus J six is equal to zero. तो इसी के साथ ही हम लोगों का यह न्यूमेरिकल प्रॉब्लम कंप्लीट हुआ, जिस पर हम लोगों ने सीखा कि दिए हुए graph का यूज करके कैसे cut-set मैट्रिसेस के वैल्यू को कैलकुलेट करना होगा और उस cut-set मैट्रिसेस के वैल्यू का यूज करके दिए हुए graph के लिए कैसे KCL Equations को लिखा जाता है। तो अगर आपको यह सब बताने का मेथड, समझाने का मेथड अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, all the best.